बिहार में मौसम का मिजाज फिर से बदलना शुरू हो गया है उमस और गर्मी से परिशान लोगों की बारिश के जड़िये राहत मिलने वाली है मंगाल की खाड़ी में बने कम दवाओ का शेतर के कारण आसपास के इलाकों में मौसम में बदलाओ देखा जा रहा है राज्य के आसमान में बादलों की आवाजाही शुरू होने के साथी छिटपुट बारिश भी शुरू हो गई है रविवार को पश्चमी चंपारण, पूर्वी चंपारण, गोपाल गंज, सिवान, सारट, बकसर, भोचपूर, कैमूर, रोहतास, औरंगाबाद, अर्बल, पटना, गया, नालंदा, शेकपुडा, जहानाबाद, लकी सराई, बेगु सराई, नवादा, भागलपूर, कि कुछ इलाकों में हलकी बारिश के आसार है, सोंगवार और मंगलवार को राज्य की कई हिस्सों में तेज बारिश हो सकती है, पटना के मौसम विज्ञान केंद्र के अनुसार, 18 ओक्टूबर को पश्चिम चंपारण, सिवान, सारण, गोपाल गंज और बकसर जिले में त पेज बारिश, जबकि 19 ओक्टूबर को पश्चिम और पूर्वी चंपारण के साथी वपाल गंज में भारी बारिश हो सकती है, 18 तारिक को उत्तर पश्चिम, दश्चिन पश्चिम, उत्तर मद्दे एवं दश्चिन मद्दे बिहार के जिलों में एक क्या दो जगोहों पर में गरजने की संभावना है, इन इलाकों में ब्रचपात का खत्रा बना रहेगा, तो मौसम विभाग ने भलही आधिकारिक तोर पर घोशना कर दी है कि मौनसुन विदा ले चुका है, लेकिन फिर भी बारिश का दोर अभी खत नहीं हुआ है, मौसम विभाग ने चानकारी की संभावना जताई है, साथ ही तापमान में गिरावट दर्च की जा सकती है, आयमडी ने रवीवार और सोमवार को कुछ जगों पर हलकी बारिश की संभावना के साथ ही यलो एलर्ट जारी कर दिया है, मौसम विभाग के अनुमान है कि अगले 24 घंटों में अधिक्तम ता काफ रहेगा और दोफैर तक कहीं कहीं हलकी बारिश हो सकती है, अगले दो दिनों के लिए यलो एलर्ट जारी किया गया है, इस दोरान हलकी ठंड भी बढ़ सकती है संद्र मंत्र के बाशा, भारत के जाने माने, सर्विसे, गुरू खान जी मिलेगा हर समस्या का समधार, गैरंटी के सांद मेरी बेटी की शादी के लिए बहुत से रिष्टे आते थे, पर कोई न कोई अर्चन पड़ जाती थी, इसी वज़ा से मेरा पूरा परिवार बहुत परशान था, बाबा जी की दुआउं से, आज मेरी बेटी एक बड़े घर की बहु बने बट को चाहे जहां काम होका सिर्फ यहां, ग्रह कलेश, कर्श मुप्ती, प्रेम विवा, जादु टोना, पती पत्नी में अन्बन, सौतन या दुश्मन से छुटकारा, विदेश यात्रा में रुकावट, फिल्मों में प्रवेश और कोट कचैरी जैसे समस्याओं का समधान गुरू खान जी, अभी कॉल करें, 9821707996 बारिश के साथ ही मौसम में अच्छानक बदला होगा, जिससे बारिश होने पर तापमान में और गिरावट आएगी सब्ता के अंट तक न्यूक्तम तापमान 18 डिग्री सेल्सियस तक पहुच सकता है और ठंड बढ़ सकती है